19 जुलाई और 20 जुलाई का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए किस तरह के बदलाव लेकर आया है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के कुंभ राशि फल के बारे में। इन दो दिनों में जो ग्रहों की स्थिति रहेगी, जो नक्षत्र रहेंगे, जो योग बनेंगे, वो किस तरह से आपकी दिनचर्या को प्रभावित करेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग, इनके बारे में बात कर लेते हैं। 19 जुलाई ये शुक्रवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि रहेगी और मूल नक्षत्र रहेगा। मूल नक्षत्र बड़ा ही उग्र और क्रूर स्वभाव का नक्षत्र माना जाता है। इंद्र नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा गुरु की राशि धनु राशि में विराजमान है। सूर्य कर्क राशि में है और पुनर्वसु नक्षत्र में, लेकिन इस दिन रात्रि में सूर्य के नक्षत्र का भी परिवर्तन होगा। सूर्य पुनर्वसु नक्षत्र से पुष्य नक्षत्र में प्रवेश करेंगे, जो भगवान बृहस्पति यानी गुरु बृहस्पति का ये नक्षत्र है, बहुत ही शुभ नक्षत्र ये माना जाता है। इसके अलावा इस दिन रवि योग बनेगा और इस दिन के अगर हम राहु काल के समय की बात करें तो ये वो समय है जिस समय में आपको कोई नए कार्य की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। और ये समय रहेगा सुबह दस बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। अब देखते हैं बीस जुलाई। बीस जुलाई शनिवार का दिन और शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है। वैधृति नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा धनु राशि में, सूर्य कर्क राशि में, पुष्य नक्षत्र में और साथ ही इस दिन रवि योग भी बना हुआ है। इस दिन के राहु काल का जो समय है वो सुबह नौ बजकर दो मिनट से दस बजकर चवालीस मिनट तक है। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इनका जो प्रभाव है वो किस तरह से होने वाला है, चलिए जानते हैं। बात करते हैं पहले 19 जुलाई के बारे में। सूर्य का पुष्य नक्षत्र में परिवर्तन, ये सूर्य क्या होते हैं, पिता के कारक, आत्मा के कारक, और जिस नक्षत्र में जा रहे हैं वो गुरु बृहस्पति का नक्षत्र है। तो यहाँ आर्थिक लाभ के बहुत अच्छे चांसेस आपके लिए बनते हुए दिख रहे हैं। हेल्थ की बात करेंगे इस दिन की, तो हेल्थ आपकी अच्छी है, आप बड़े शांत रहेंगे, आप टेंशन फ्री रहेंगे और हेल्थ अच्छी होगी तो अपनी हर एक चीज़ पर अच्छे से फोकस भी कर पाएंगे। आज के दिन आप ये सोच सकते हैं कि धन के मामले में काफ़ी अच्छा ये दिन रहने वाला है। धन लाभ होने की पूरी पूरी संभावनाएं आज आपके लिए बन सकती हैं और इसके साथ ही आपको थोड़ा सा दान पुण्य भी करना चाहिए। देखिए, कुंभ राशि के जातकों के लिए जो इलेवेंथ हाउस के चंद्रमा है, ये आपको ये सामाजिक जीवन को दिखाता है, जो ग्यारहवां भाव है।
फ्रेंड सर्कल को भी दिखाता है, आपके आसपास आपके नेबर्स के आप साथ आपके संबंधों को भी दिखाता है। तो सामाजिक जीवन में बड़ा पॉजिटिव रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। आपके जो आपके सहयोगी मित्र हैं उनसे आप घिरा हुआ पाएंगे। आपके मित्र आपके उत्साह को बढ़ाते हुए दिखाई देंगे, वो आपको बहुत अच्छी सलाह देंगे। आर्थिक रूप से चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से दिख रही हैं, जो आपके खर्चे हैं वो भी नियंत्रण में रहेंगे। और हाँ, यात्राओं का भी ये बहुत अच्छा समय है, छोटी यात्राओं का योग बनता दिख रहा है और ये यात्राएं आपके जीवन में आनंद की अनुभूति लेकर आएंगी, नए अनुभव लेकर आएंगी। आपके रास्ते में आने वाले रोमांचों को आप बस स्वीकार करते चलें, अपने सामाजिक दायरे की ताकत पर भी भरोसा रखें। नए संबंधों के लिए खुले रहेंगे तो अच्छा रहेगा। आप प्राकृतिक करिश्मे की अगर बात करते हैं, किसी करिश्मे की आप राह देखते हैं, तो आपका आशावादी रहना ज़्यादा आपको उत्साह देता है। तो ये उस करिश्मे की शुरुआत का भी समय है। संतुष्टि देने वाला दिन है ये आपके लिए। आज आपका जो मूड है ना वो ऐसा रहेगा जैसे किसी ने आपको बहुत अधिक प्रेरित कर दिया हो, ऐसा मूड रहेगा आपका। और रेड कलर आपके लिए बहुत शुभ रहने वाला है। रेड कलर के आज वस्त्र जरूर धारण करें, बहुत अच्छा रहेगा ये आपके लिए। इसके अलावा अगर व्यवसाय करने वाले जातकों के लिए देखें तो ठीक ठाक है। आप इस समय ऐसे कार्य करेंगे जिनसे आपको शांति मिलेगी और साथ में कुछ ऐसे कामों में आप पार्टनरशिप करना चाहेंगे, सहभागिता करना चाहेंगे जिसमें युवा लोग जुड़े हुए हों। भावनात्मक रूप से थोड़ा सा ऐसा रह सकता है कि उथल पुथल हो, कुछ चीज़ों के बारे में आप ज़्यादा सोचने विचारने लगें, लेकिन उससे आपके काम पर कोई ऐसा खास फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आपका काम एक तरफ है और जो चीज़ें हैं उनको आप एक तरफ लेकर चलेंगे। इस राशि के जो कारोबारी हैं वो आज अपनी नज़रें थोड़ा सा बनाकर रखें, अपने नज़रों को बनाकर रखेंगे आपके जो पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं उनके लिए भी तो अच्छा रहेगा। आपको ऐसी जगहों से महत्वपूर्ण बुलावा आ सकता है जहां से इसकी आपने कभी कल्पना भी ना की हो। शादीशुदा नज़रिए से देखा जाए तो थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता है और प्रेम जीवन में भी थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है क्योंकि थोड़ा मुश्किल वक्त ज़रूर देखने को मिल सकता है। उतार चढ़ाव की स्थिति, नोक झोंक की स्थिति, ऐसी स्थिति बनती दिख सकती है, तो थोड़ा सा सतर्कता रखें, बाकी चीज़ें आपके लिए अच्छी हो जाएंगी। अब सूर्य का तो नक्षत्र परिवर्तन हो ही गया है तो उन्नति के अवसर भी सूर्य आपको देने का कार्य करेंगे। तो अब हो गई हमारी 19 जुलाई, अब करते हैं 22 जुलाई की बात। अब 22 जुलाई का जो दिन है, रवि योग बना हुआ है इस दिन और जो चंद्रमा है वो तो हैं ही धनु राशि में। अब इस दिन कुंभ राशि के जातकों के लिए व्यावसायिक यात्रा जो रहेगी वो काफ़ी आशावादी रहेगी। आपकी भावनाएं बहुत सक्रिय रहेंगी। आज कुछ बाधाएं जो आपके सामने हैं उनका सामना अच्छे से कर पाएंगे और साथ में आपको कुछ ऐसे अवसर भी दिखेंगे जो जिनके कहते हैं ना छिपे हुए अवसर, ऐसे अवसर आपको दिखाई देंगे। ऐसे अवसरों के साथ आप आज दिन बिताने वाले हैं।
अपने करियर के लक्ष्यों पर विचार ज़रूर करें। सच्चे जुनून से आप चीज़ों को खोजेंगे और जब चीज़ों को खोजते हैं तो कुछ ना कुछ तो रिजल्ट आपको ज़रूर मिलता है। छोटे मोटे झगड़े हो सकते हैं कार्यस्थल पर, थोड़ा सा धैर्य रखें, थोड़ी सहानुभूति के साथ उनके साथ बातें करें तो अच्छा है और साथ में अपने ऊपर भरोसा रखें, क्योंकि यही आपके लिए सफलता का सबसे अच्छा रास्ता है कि अपने ऊपर भरोसा रख के करेंगे तो चीज़ें अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। अब बात की जाए अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन की, तो जो धनु राशि के चंद्रमा है वो आपके जीवन में एक आशावादी समय लेकर आए हैं, महसूस कर पाएंगे आप। और कार्यस्थल पर कुछ बोनस वगैरह मिल सकता है, कोई प्रोत्साहन वगैरह मिल सकता है या अप्रत्याशित स्रोत से अचानक वित्तीय लाभ की प्राप्ति हो सकती है। इसीलिए कोई भी अवसर दिखता है तो उस पर आपको ध्यान ज़रूर देना चाहिए। रियल एस्टेट इससे जुड़े हैं, रियल एस्टेट से जुड़े काम कर रहे हैं तो भी आपको अनुकूल परिणाम देखने को मिलेंगे। बस अपनी हिम्मत पर भरोसा रखें, अपने साहसिक कदम उठाएं अपने जीवन में चीज़ों को प्राप्त करने के लिए। तो जो आप वादे कर रहे हैं अपने भविष्य के लिए, उन वादों पर तभी तो खरे उतरेंगे जब आप आज मेहनत करेंगे। अपने आप को चमकाना चाहते हैं, सुख समृद्धि पाना चाहते हैं तो चीज़ों पर फोकस करना शुरू कीजिए। रिश्तों की देखें तो ये समय आपके किसी नए व्यक्ति से मिलने का है, लेकिन निर्णय जल्दबाजी में ना लें। जो लोग रिश्तों में हैं वो गहरे तौर पर जुड़ सकते हैं। शाम आज बहुत अच्छी रहेगी। कुछ समस्याओं को भी सुलझाएंगे, कुछ समझदारी भी दिखाएंगे और अपने संबंधों को सकारात्मक रूप से आप ध्यान केंद्रित कर पाएंगे, संबंधों पर ध्यान देंगे। बंधन को मजबूत करने का आज आपको मौका मिल सकता है। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो अच्छा दिन है, अच्छे से एंजॉय करें। उपाय के तौर पर भगवान विष्णु की आराधना करें, इससे आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे और वैवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।